Hello everyone, आपके अपने चैनल V4U में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम आपके लिए previous year question paper लेकर आए हैं तो आज हम discuss करने वाले हैं B.com program का second semester का business, mathematics and statics का question paper तो यह आप देख सकते हैं, यह question paper है इसमें आपको duration जो मिलता है, वो 3 hours का होता है तीन घंटे आपको दिये जाएंगे और part A के लिए 1 hours और part B के लिए आपको 2 hours दिये जाएंगे और जो maximum marks है, वो है 75 लेकिन जो part 1 के marks है, वो है 25 marks का और part B का 50 marks का है और यहापर कुछ instructions given है candidate के लिए कि सबसे बहले आपको उपर अपना roll number लिखना होता है question paper पे सारे question करने compulsory होते है एक separate sheet दिया जाता है part A के लिए separate sheet दिया जाता है और part B के लिए separate sheet दिया जाएगा आपको और उन separate sheet में आपको part A के answer एक separate sheet में करना है part B के अलग sheet में और फिर हैंपर फोर्थ पे दिया हुआ है कि आपको calculator ले जाना allowed है simple calculator आप ले जा सकते हैं and log का table या फिर graph अगर आपको चाहिए तो आपके demand पे वो आपको provide कर देंगे तो अगर आपको need होगी तो आप वहाँ पर जरूर पूछ लेना और आपको वो provide कर देंगे और फिफ्थ आप इंस्ट्रक्शन है answer में भी written either in English और Hindi किसी भी language में आप English या Hindi में लेकिन आपने जो medium फिल किया है पेपर का उसी मीडियो में आपको करना है या आप देख सकते हैं यह पार्ट वन है business mathematics दे रखा है भाग का और इस पार्ट ए को करने के लिए आपको one hour time दिया गया है 25 marks का है और यहां पर आप देख सकते हैं जो question 1 है वह भी further divided है parts में सब parts है इसके a, b and or में करके भी दे रखा है और means या तो आप उपर वाला कीजिए या तो आप नीचे वाला कीजिए यहां पर आप देख सकते हैं और यहीं पर यह हिंदी में है तो आपको इसे करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रुरत है यह नहीं कि यह hard है लेकिन easy भी नहीं है प्रैक्टिस math तो प्रैक्टिस मांगता है तो प्रैक्टिस आपको बहुत ज़रुरी है आप देख सकते हैं question 2 में भी parts है और इसको भी और में given है two parts है further इसके और यहाँ पर हिंदी में given है अथ्वा means भी यह होता है या तो आप ये वाला attempt कीजिए या फिर ये वाला attempt कीजिए and यहाँ पर देख सकते हैं आप यह third question है third question भी same है इसमें भी दो questions तीन questions दिये रहते हैं और वो parts में दिये रहते हैं आप देख सकते हैं यह part भी आ गया जो कि है statics यहाँ पर भी instructions given है first है कि आपको सारे question attempt करने है compulsory है and question 1 जो है वो five marks का है five marks carry करता है और जो other question है वो two parts में है first part जो है वो five marks का है and जो second part है वो 10 marks का है and each questions except first is of 15 marks मतलब की first को छोड़के बाकि सारे questions जो है वो 15 15 marks के है same चीज यहां हिंदी में ही वही लिखी हुई है जो भी आपको बताया छात्रों के लिए निर्देश and यह आप देख सकते हैं यह question 1 है question 1 में A, B, C and D five questions होंगे D, E five questions होंगे इसमें और इनी questions को यहां हिंदी में दिया हुआ है आपका जो भी medium है अगर आप हिंदी medium के हैं तो हिंदी में attempt कीजे अगर आप English medium के हैं तो English में attempt कीजे यहां पर आप देख सकते हैं यह second question है इसमें A and B and दो parts है दो-दो parts में divide है यह और यहां पर और में दिया हुआ है या तो आप उपर के दो कीजे या तो यह नीचे के दो questions कीजे और यहां पर यह इन ही को हिंदी में दिया हुआ है फूर्थ एंड शिक्स सेम के बच्चों के लिए हमने पेपर प्रोवाइड कराया था ऐसे important questions प्रोवाइड कराये थे तो वह बता रहे थे कि हां एकदम as it is questions आते हैं पूरे नहीं लेकिन कुछ questions एकदम as it is आते हैं तो question paper एकदम ही खाली छोड़ने से अच्छा है कि उसमें कुछ ना कुछ लिख कर आए ताकि हम pass हो जाएं तो आप इससे practice कर सकते हैं इनमें से भी questions आ सकते हैं तो आप इनकी practice ज़रूर करके जाएं previous year बहुत ही important होता है previous year की question आपको practice करके ज़रूर जाना चाहिए हैं आप देख सकते हैं यह था हमारा paper statics का यहां पर दिया हुआ है यह questions हैं आप एक बार इनकी practice ज़रूर कर लें ताकि आप questions कर पाएं यह question number 4 है यह भी क्वाई हैं